जय हिंद डिफेंस एस्पिरेंट्स, स्वागत है trishul defence academy के Youtube चैनल पे। अक्सर हम लोग एक शब्द सुनते हैं TOP GUN, तो डिफेंस एस्पिरेंट्स क्या है ये TOP GUN? TOP GUN एक बहुत फेमस हॉलीवुड मूवी थी जिसमें देखा यह गया था कि पायलट्स को अलग-अलग लेवल पे प्लेन्स उड़ाना सिखा रहे हैं, अलग-अलग स्ट्रेसफुल कंडीशंस में वो प्लेन्स उड़ा रहे हैं, कॉम्पिटिशन्स कर रहे हैं। और एक तरीके का जैसे स्कूलों में इंटर हाउसेस कॉम्पिटिशन्स होते थे, वैसे ही पायलट्स के बीच में कॉम्पिटिशन्स हो रहे हैं। अलग-अलग लेवल ऑफ स्ट्रेस के केसेस में उनको प्लेन्स उड़ाने पड़ रहे हैं। डिफेंस एस्पिरेंट्स, ये मूवी असल में मूवी नहीं है, ये ओरिजिनली एक स्कूल है। यूएसए में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के नेवी पायलट्स का बेस्ट निकालने के लिए यूएसए ने एक स्कूल बनाया है, TOP GUN स्कूल, जहां पे पायलट्स को स्ट्रेसफुल कंडीशंस में ट्रेनिंग दी जाती है ताकि उनको हर सिचुएशंस के लिए तैयार किया जा सके। और यही TOP GUN स्कूल भारतीय वायुसेना ने भी यूएस एयरफोर्स से इंस्पिरेशन लेके 1971 में पंजाब में एक स्क्वाड्रन बनाया था। इस स्क्वाड्रन का नाम था TACDE squadron, TACDE। TACDE का फुल फॉर्म होता है tactics and air combat development establishment. 4 दिसंबर 1971 हर एक हिंदुस्तानी के लिए बड़े गर्व का दिन था, क्योंकि 4 दिसंबर की रात से 7 दिसंबर तक लगातार भारतीय वायुसेना ने रात में पाकिस्तान एयरफील्ड्स में अटैक किया था। पाकिस्तान में घुस के, लाहौर तक घुस के उनके एयरफील्ड्स को बिल्कुल ख़त्म किया था। और ये ख़त्म इसलिए हो पाया था क्योंकि TACDE स्क्वाड्रन ने अपने पायलट्स को तैयार किया था। 1972 में ये TACDE स्क्वाड्रन को शिफ्ट कर दिया गया क्योंकि कॉम्पिटिटर्स, क्योंकि जो हमारे पड़ोसी देश थे पाकिस्तान, उनको खबर लग गई थी कि पंजाब में कहीं पे TACDE स्क्वाड्रन है और वो बदला लेना चाहते थे, इसलिए इस स्क्वाड्रन को गुजरात में शिफ्ट कर दिया गया और इस स्क्वाड्रन को कन्वर्ट कर दिया गया TACDE स्कूल में। डिफेंस एस्पिरेंट्स, TACDE यानी कि tactics and air combat development establishment का मोटो है tejas tejaswi namaham. ये भगवद गीता का एक कोट है जिसका इंग्लिश में मतलब है making best out of the best. जी हाँ, बेस्ट पायलट से भी बेस्ट निकालने का मोटो का एम के ऑब्जेक्टिव से ये बना है TACDE स्कूल। 1971 से 1972 से 2000 तक जामनगर में ये स्कूल था, जिस स्कूल का उद्देश्य सिर्फ पायलट्स ही को ट्रेन नहीं करना था, बल्कि ग्राउंड क्रू, बल्कि ग्राउंड ड्यूटी ऑफिसर्स को, बल-, बल्कि एटीसी ऑफिसर्स को भी स्ट्रेसफुल कंडीशंस में best of the best training देने का मोटो था TACDE का। TOP GUN स्कूल सिर्फ और सिर्फ पायलट्स को ट्रेन करता था, लेकिन भारत का TACDE स्कूल पायलट्स के साथ साथ आज weapon system branch, ground duty technical branch, ground duty non technical branch को भी ट्रेन करता है। कोई भी आम भारतीय वायुसेना का ऑफिसर TACDE में एडमिट नहीं हो सकता। कुछ सेट ऑफ कंडीशंस अचीव करनी पड़ती हैं तब जाके TACDE स्कूल में दाखिला होता है। TACDE स्कूल में जब आप सर्टिफिकेशन कोर्स कंप्लीट कर लेते हो तब आप भारत के बेस्ट पायलट्स में से एक होते हो। अभी हाल ही में मिराज और सू थर्टी क्रैश हुआ था, ये भी TACDE स्कूल के ही ट्रेनिंग के दौरान क्रैश हुआ था। डिफेंस एस्पिरेंट्स, ये ट्रेनिंग बहुत आसान नहीं है, जितने आसानी से मैं बोल रहा हूँ उतनी आसानी से ये ट्रेनिंग नहीं होती। मेरे father late wing commander Anoop Mehrotra ji भी एक फाइटर पायलट थे, तो मुझे पता है कि ऐसे स्कूलों में किस तरीके की ट्रेनिंग होती है। नाइट सॉर्टीज मानी, मानी जाती हैं। नाइट सॉर्टीज के साथ साथ स्टॉर्म में, आंधी में, तूफान में, बारिश में एयरक्राफ्ट्स को उड़ाना पड़ता है, उनको मिशंस दिए जाते हैं, उनको time, landing time, take off time, सारी चीज़ों पे ध्यान देना पड़ता है और तब जाके TACDE स्कूल का सर्टिफिकेशन होता है। TACDE स्कूल क्योंकि एनिमी की नज़र में ना आए इसलिए दूसरी बार भी शिफ्ट किया गया सन 2000 में, और आज TACDE स्कूल ग्वालियर के पास स्थित है, जिसका मोटो है best of the best pilots निकालना, best of the best air crew निकालना, best of the best supporting staff निकालना। अगर पायलट हवाई जहाज उड़ा रहा है तो उसको सपोर्ट एटीसी वाला बैठा ऑफिसर कर रहा है। तो TACDE स्कूल दोनों ground duty technical, ground duty non technical and pilots से डील करता है। अभी हाल ही में इंट्रोड्यूस वेपन सिस्टम ब्रांच भी TACDE स्कूल का हिस्सा है। अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और अपने आप को भारतीय वायुसेना में पायलट के रूप में देखना चाहते हैं तो आपके लिए TACDE एक सपना होगा, क्योंकि भारत का हर एक पायलट TACDE स्कूल नहीं पहुंच पाता। TACDE स्कूल में हेलीकॉप्टर पायलट्स, ट्रांसपोर्ट पायलट्स और फाइटर पायलट्स तीनों जाते हैं, लेकिन सर्टिफिकेशन कोर्स कंप्लीट करना सबका वो लेवल नहीं अचीव हो पाता। TACDE स्कूल में आज भी पास रेट वन परसेंट है। जिस तरीके की भारतीय आर्म्ड फोर्सेस में स्पेशल फोर्सेस हैं, पैराज, गरुड्स, मार्कोस, उसी प्रकार से भारतीय वायुसेना का स्पेशल फ्लाइंग स्कूल इस TACDE. मुझे ये बताते हुए बहुत गर्व होता है कि इस TACDE ने आज इंडिया के बेस्ट पायलट्स निकाले हैं। ऐसे पायलट्स जो किसी भी वेदर में, किसी भी कंडीशन में पड़ोसी मुल्कों पे अटैक करने के लिए तैयार हैं। याद रखिएगा, लेट एपीजे अब्दुल कलाम जी ने बोला था, पावर रिस्पेक्ट्स पावर। अगर आप पावरफुल हैं तो सामने वाला देश आपको बहुत रिस्पेक्ट देगा। और आज यही कारण है कि TACDE जैसे स्कूल्स की वजह से भारतीय वायुसेना इज वर्ल्ड्स नंबर थ्री बेस्ट। मुझे बताते हुए बहुत फक्र हो रहा है कि ऐसे स्कूल्स की वजह से आज हम सिक्योर्ड हैं। डिफेंस एस्पिरेंट्स, ये स्कूल्स हैं तब हम आप बैठ के आराम से ये वीडियो देख पा रहे हैं। ये स्कूल्स हैं तब जाके हर रोज टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो रही है। We all should be thankful to Indian Air Force, Indian government, जिन्होंने ऐसे स्कूल्स बनाए। डिफेंस एस्पिरेंट्स, आप भी अगर एक योद्धा बनना चाहते हैं, आप भी भारतीय वायुसेना में लड़ाकू विमान चालक, fighter pilot, transport pilot, helicopter pilot बनना चाहते हैं, तो आज ही trishul defence academy के ब्रांचेस ज्वाइन करें। जल्दी trishul defence academy Delhi Lakshmi Nagar में अपना सेंटर खोलेगा।
जहां बनते हैं देश के गौरव। इंडिया का एकमात्र ऐसा कोचिंग इंस्टीट्यूट जहां कैडेट्स को ट्रेन किया जाता है आने वाले डिफेंस एग्जाम के अनुसार। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का, तो आज ही ज्वाइन करें trishul defence academy.